नमश्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चनल पर दोस्तों आग जो वधी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो बहुत ही सुन्दर हैwe देवी मा की जो चीजे हैं, उनसे ये विधी को बनाया गिया है। अगर इस विधी को आप अपनाते हैं तो देवी मा का सच्चे मन से ध्यान करते हैं, तो आपको इस विधी के सफल होने से कोई नहीं रोख सकता। चाहे विधी किसी के लिए भी कर रहे हों, चाहे वो कपड़े हैं, आपकी प्रेमिका है, या फिर कोई भी अन्य परिवार का सदस्य है, जो आप से रूट गया है, अगर आप ये विधी अपनाते हैं, तो आपको इस रूटे हुए सक्स को मना सकते हैं, आपके ओफिस में कोई ऐसा इन्सान है जिससे आप कोई काम निकलवाना चाहते हैं तो आप इस विदि को अपना कर उस व्यक्ती से अपना काम निकलवा सकते हैं तो बिना समय बर्बात करें आपको सिर्फ फित्ना करना है कि जो मैं अगर आपने इस विधी का प्रयोग सही तरीके से किया तो ये विधी अपना असर दिखाएगी और आपका कारिया पूर्ण हो जाएगा जो भी आपके मन में है वो मंशा सार्थक होगी बस एक बात का ध्यान रखेगा दोस्तों कि ये विधी आप किसी भी गलत मंशा के साथ न करें मन में किसी के लिए द्वेश लेकर ये विधी ना करें किसी भी गलत मंशा से की गई विधी कभी भी सार्थक नहीं होती अगर हम कोई भी काम है वो साफ मंशा से नहीं करेंगे सच्चे दिल से नहीं करेंगे तो कभी भी वो कार्य पूरा नहीं होगा इस बात का खास त तो करते हैं लेकिन हमारी मेहनत के फल स्वरूप हमें नहीं मिलता हम अपनी पूरी निष्ठा से सामने वाले से प्यार करते हैं उसके लिए अपने दिल में जगे रखते हैं लेकिन वो हमारी तरफ मूड कर भी नहीं देखता हम भी चाहते हैं कि जिससे प्यार जिससे प्यार वहरी नजरों से हम देख रहे हैं। वो भी उसी प्यार से हमें देखे। हमारे लिए कैर करें, हमारी फिक्र करें। ज्याधा समय ना लेते हुए मैं बताती हूँ किया की सामगरी के आवश्यक्ता होगी। आपको देशी घी का दिया लेना है, जो आपको माता के आगे जलाना है, एक साधा पान लेना है, और थोड़ा सा केसर लेना है, अब मैं आपको बताती हूँ कि आखिर आपको करना क्या है? आपको सुबा उठकर नहा दोकर मातारानी के आगे इड़िया जलाना है घी का और फिर साहम काल में आपको मातारानी के आगे हाथ जोड़कर उस दिये से थोड़ा सा घी लेकर अपने कानों पर लगाना है और अपने फोटो पर अच्छी तरह लगाना है और फिर जो आप पान लाए हैं सादा पान उसको मातारानी के आगे थोड़ी देर के लिए अरपित करना है फिर उस पान भी थोड़ा सा केसर एड़ करना है और उस पान को चबा चबा कर खाना है आपको इस तरह खाना है कि जो पान का रस है जो पान की लाली है वो आपके होटों पर आए और ये पान खाने के बाद जब आप उस व्यक्ति से मिलें जिसे आप अपने वश में करना चाते हैं तो आप जो भी बूलेंगे उसका सीधा सीधा असर उसके सभी इंद्रियों पर होगा और वो व्यक्ति आपका कारिय पूरा कर देगा जी हाँ ऐसा ही होगा अगर आप सही तरीके से इस विधी को करेंगे दोस्तों इस वेड़ी में किसी मंत्र की आवशक्ता नहीं है आप जो है सीधा सीधा स्थिती को सच्ची मन और शद्धा के साथ कीजिए और अपने आपको खुशाल बनाईए और दोस्तों कोई और समस्या है जिसका समाधान आप ढून ढून कर ठक गए है तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर गुरु जी को फोन कर गुरु जी के पास हर समस्या का समाधान होता है ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान गुरु जी के पास ना हो तो बिना समय बरबात थिये गुरु जी को फोन करें और अपनी हार समस्या का समाधान गुरू जी से पाए जय माता दे दोस्तों